नहीं मैं यही कह रहा हूँ उन्होंने जो यश्राज की फिल्म थी जो उनका एक ही दफा ऐसा टक्राव हुआ है सनुसरदार और यश्राज की फिल्म का और उस वक्त उन्होंने सारे हर्बे अपनाये थे उस वक्त उन्होंने सारे पेंतरे बाजी की थी उस वक्त उन्होंने सा तो जो उन्होंने उस वक्त किया था वो चाह रहे हैं कि इस बार भी वो वैसा ही करें और वो मेरे कंधे पे बंदूग रखके वो कोड जाना चाहते हैं ताके वो करन जोहर को यह साबित कर सके कि इन्होंने कंपटिशन में ऐसी घलत चीज़े की हैं जो फेर नहीं थी अगर मैंने यह कह दिया कि भाई उनकी ट्रेलर जो है वो अच्छा नहीं है और अगर मैंने यह कह दिया कि एदिल है मुश्किल का ट्रेलर अच्छा है तो उनको इतना बुरा लग गया उनको उनकी रातों की नीद उड़ गई उनके पैरों के नीचे से जमीन किस गई और उनको मीडिया में आना पड़ गया कि कमाल खान ने ऐसा कहा तो यह तो उनसे पूछे कि मैं उनके लिए इतना इंपोर कि भी शिवाय के बारे में यह नहीं कहा कि मैं शिवाय के बारे में गलत कहूं करन जोहर ने मुझे कभी भी किसी भी फिल्म के बारे में यह नहीं कहा कि मैं किसी की फिल्म के बारे में गलत कहूं ना ही मुझे करन जोहर ने कोई पैसे ओफर किये ना ही मुझे करन जोहर ने क ग्राइबगे तो जाइर से बात करें गेंगे और यह रिपलाइए करेंगे जरूजिए, सब्सक्राइब गारिए करेंगे कइस है本से आ जोड़ी दोनों फिल्म का रिवीव करूँगा और यह रिवीव के बादậ में करणा लेख लिजिए गाकि अकशी फिल्म हुई तो मैं उसका जबरदस रिवियू दूँगा और अगर बुरी हुई तो जाहिर सी बाते खराब दूँगा और ये अब की बात नहीं है ये पहले भी बहुत दफा हो चुका है इस इंडस्टी में मेरा रितेश से ज़्यादा क्लोस फ्रेंड कोई नहीं है उनका जब पहला आपके बारे में आपको बताता हूं मेरे ख्याल में जो मेरी समझ में आता है अगर मैं बहुत सारे लोगों के जो लोग क्या-क्या एक दूसरे के बारे में कहते हैं उसको डिटेल में बताओं तो बहुत लंबा हो जाएगा बट मेरी समझ में इतना आता है कि शायद सबको लगता है कि मेरे नाम के साथ पब्लिसिटी बहुत आसानी से मिल जाएगी इस से श्रिवाय को बहुत नुकसान होगा क्यूंकि अजे देवगन साहब ये साबित कर रहे हैं इसके थूरू के उनकी फिल्म अच्छी नहीं है उनको अपनी फिल्म पे भरोसा नहीं है वो डिपेंडेंट है क्रिटिक्स पे कैसा रिव्यू देंगे तब ही लोग उनकी फ आपको यकीन है कि आपने बढ़िया फिल्म बनाई है तो सीना खोल के मर्दों की तरह सर करन जोहर के साथ लड़िये मेरे जैसे क्रिटिक्स को बीच में मत घसीटिये आप एले क्रिटिक्स इतने पाउरफूल हो कि फिल्म को इनको बॉक्स ऑफिस की सक्सेस ना सक्सेस पे बहुत बड़ा हाद होता है आप अपने आपको किस तरह से रिटिक्स हैं वो सब पत्रकारी हैं तो आप लोगों को भी मतलब गर्व होना चाहिए इस बात पे तो के कमाल खान वो ही कहता है जो सच होता है वो फिल्म किसी दोस्त की हो या दुश्मन की हो और पबलिक भी मेरा रिवीव इसलिए देखती है क्योंके उनको पता है कि भाई मैं वही कहूंगा जो सच होगा और ये आपके सामने मोहन जोदारो और रुस्तम में भी हो गया आपके स कुमार आए मेरे पास 25 लाग लेके कि भाई आपने मेरी फिल्म को बहुत परमोट किया और मेरी फिल्म का रिवीव बहुत अच्छा दिया और 25 ले लो तो ना मुझे उन्होंने पैसे दिये ना उन्होंने दिये तो भाई मैं जो सच है जो मुझे लगेगा वो मैं जरूर कह पाप फोन किया उनसे बात करने की कोशिश की उन्होंने मेरा फोन नहीं उठाया शायद उनको शर्मिंदगी हो रही होगी कि भाई उन्होंने ऐसा किया क्योंकि दोस्ती में ऐसा उन्होंने नहीं करना चाहिए और मुझे लगता अब उनके दोस्तों उनसे बात भी नहीं करें मैं इसको 100% confirm नहीं कर सकता कि उनके प्यारों है प्राग साहब और प्राग साहब एक जमाने में मेरे पास कुछ 10 दिन काम कर रहे थे और वो इतने वाईयात इतने घटिया प्यारों है कि उनको मैंने लात मार के बगाया था तो शायद उनको ये बात याद है कमाल खान ने मुझे लात मार के बगाया था तो उन्होंने कुमार मंगत को ये उल्टी एडवाईज दी कि देखो आप अपने दोस्त कमाल खान की रिकॉर्ड कीजिए बाते और मैं उसको मीडिया में दूँगा और हमारी फिल्म सुपर डुपर हिट हो जाएगी पराग साब इस फिल्म को लेकर आप भी डूब हो गए मुबार्ख हो सर आपको कमाल खी आप मानते हो कि आपके जो रिव्यू है उसके वज़े से आप पंदोलो या फिर आपकी लिंक उस तरह से है आपके वज़े लोग डरते हैं देखे मेरे कोई लिंक नहीं है भाई मैं सीधा साधा बिजनेसमेन हूँ ठीक है और जैसे मैंने कहा मैं दो फिल्में अजे के साथ ही कर चुका हूँ तो जाहिर सी बात है ये उनको भी पता है बट क्यूंके पब्लिक मेरे साथ है मैं रिव्यू पब्लिक के लिए देता हूँ और पब्लिक मेरा रिव्यू देखके डिसाइड करती है कि फिल्म देखनी है के नहीं देखनी है बस यही मेरी ताकत है पब्लिक जो है पब्लिक मे मैं को यार यह क्या घटी आए तो फिर करण जोर कहेगा कि भाई मुझसे पैसे लेके इसने तो मेरी फिल्म की मावहन कर दी तो यह हो सकता है जो टीजर आया है वो मुझे जबर्दस्त लगा है जो गाना है टाइटल सौंगे वो जबर्दस्त है ट्रेलर आने के बाद पता चलेगा क्या है पैसे नहीं मिले सर पैसे नहीं मिले करन सर सब ने कह दिया सर हंगामा हो गया सर पच्छीज लाग भेज दो सर कुछ थोड़ा रिनुवेशन वगेरा करा लेता है करन जोहर आपको लगता है करन जोहर जूट भो सकता है तो अगर यहीं मतलब कल को क्या कह दे तो पता ही नहीं चल रहा है तो पैसे देते नहीं अरे भाई जब अच्छा को तो पैसे तो दो कम से गम यार आप मांते हो इंडस्ट्री के अंदर आपसी मद्भैद है खाली उपका देखो यह जगड़ा यह जगड़ा दो लोगों का है यह करन जोहर और अजे द्योगन का जगड़ा है जो एक दूसर जोहर की फिल्म है तो उसके बावजुद मुझे नहीं लगता कि उनको दूसरे लोगों को इस लड़ाए में घसितना चाहिए उन दोनों को ही एक दूसरे के साथ लड़ना चाहिए जैसे रितिक और अक्षे लड़े हैं इमांदारी के साथ लड़े हैं उन्होंने हाला कि अ मैं जो समझता हूँ कि करण जोहर साथ अजे देव गन्ने और कुमार मंगत ने दोस्ती खाते में मुझे बली का बकरा बनाया है अश्वर या राय भावी हैं भाई हमारी है और हमें अच्छी मी लगेगा प्याँ खुछगा, ओजे लड़े वहा दोस्ती दोस्ती और यहां रामवी हैं जोस्ती खाते हैं झाला कि भावी हैं